ये है दैनिक प्रातःकाल का डिजिटल एडिशन Pratahkal live.
सर्वोच्च न्यायालय ने 2008 के जयपुर सीरियल बम धमाकों से संबंधित चार महत्वपूर्ण मामलों में विशेष अनुमति याचिकाएँ एसएलपी स्वीकार कर ली हैं। वर्ष 2008 में जयपुर में हुए बम धमाकों के मामले में निचली अदालत ने दो अभियुक्तों को वर्ष 2019 में सजा सुनाई थी, मगर बाद में हाई कोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया था। राजस्थान सरकार ने हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिकाएँ एसएलपी दायर की थीं। सर्वोच्च न्यायालय का इन याचिकाओं को स्वीकार करना 2008 के जयपुर सीरियल बम धमाकों के पीड़ितों के लिए न्याय की दिशा में एक और महत्वपूर्ण कदम है। जयपुर में 13 मई 2008 को 20 मिनट के अंदर सात स्थानों पर आठ बम धमाके हुए थे। इन धमाकों में इकहत्तर लोगों की मौत हो गई थी और 200 लोग घायल हो गए थे। इस मामले में एक विशेष अदालत ने दिसंबर 2019 में चार लोगों को दोषी ठहराते हुए मौत की सजा सुनाई थी। अदालत ने मोहम्मद सैफ, मोहम्मद सरवर आजमी, सैफुर रहमान और मोहम्मद सलमान को बम लगाने और धमाके करने का दोषी ठहराया था। इस मामले में एक और अभियुक्त शहबाज अहमद पर ईमेल कर धमाकों की जिम्मेदारी लेने का आरोप था, मगर अदालत ने उसे नाबालिग होने के आधार पर बरी कर दिया था। राजस्थान हाई कोर्ट ने 29 मार्च 2023 को निचली अदालत के फैसलों पर रोक लगाते हुए चारों अभियुक्तों को बरी कर दिया। अदालत ने साथ ही पांचवें अभियुक्त को बरी करने के फैसले को भी बहाल रखा था। अदालत ने अभियुक्तों को बरी करने का फैसला सुनाते हुए कहा था कि पुलिस के आतंकवाद निरोधी दस्ता कोई सबूत पेश नहीं कर सका और इस धमाके में साजिश को साबित करने का कोई आधार नहीं साबित कर पाया। अदालत ने साथ ही यह भी कहा कि इनमें से कई सबूत बनाए हुए लग रहे थे। अदालत ने पुलिस के खिलाफ जांच के आदेश दिए थे। हाई कोर्ट के फैसले के बाद पीड़ितों की ओर से वकील शिव मंगल शर्मा ने सर्वोच्च न्यायालय में पहली एसएलपी दायर की थी। इसके बाद राज्य सरकार ने उन्हें बम धमाकों के मामलों में राज्य का प्रतिनिधित्व करने के लिए विशेष वकील नियुक्त किया। वह अतिरिक्त महाधिवक्ता के रूप में राज्य का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में भारत के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और अतिरिक्त महाधिवक्ता शिव मंगल शर्मा ने राजस्थान सरकार की ओर से प्रस्तुत हुए। ये याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में न्यायमूर्ति एम एम सुंदरेश और माननीय न्यायमूर्ति अरविंद कुमार के समक्ष सूचीबद्ध किए गए।